तरफ दोस्तों सवागत है आप सभी का न्यूस एलप लाइन में आज बात पार प्रॉवांचल मोचा का यहां पर प्रोजेशन चल रहा है सिविल लाइन पे लगतार 13 जार करोड़ पे की मांग को लेके सफाही करमचारियों के वेतन के लिए डॉक्टर्स के वेतन के लिए करोना जैसी महामिवारी में अपनी जान की परवान ना करते हुए जंता की सेवा की है जनार्दन की सेवा की है लेकिन ब्रश्टा चार की अनेकों कारियों करने वाले ऐसी सरकार और गोपाल राय जैसा ब्रश्ट मंत्री आज हम लोग हंदोलन के माद्यम से उन्हें जगाने आये और पापस पैसा देंगे भारते जंता पाइटी इस परकार से नसांती से बैठेगी और पुर्वांचल मोर्चा ना चैन की नीद सोएगा और ना प्रश्ट गोपाल रा मंत्री को सोने देगा लेकिन क्या लगता है बीजेपी को बदनाम करने की साजिशें इसे ना देके प्रामचारियों की नजर में बीजेपी को बंदनाम की और धूर्ट मुखमंत्री है सभी कलाओं में सभी कलाओं में निपूने इसी प्रकावर से इनकी भृष्टाचार का यह अंतिम अंदोलन है इसके बाद इस सरकार का सफाया होना है जंता जान चुकी है करोना काल में उनकी रक्षा करने वाले का वेतन खा गई दिल्ली सरकार अजपा का संगर्श कब तक जारी रहेगा जब तक यह 13,000 क्रोड वापिस जिनका अधिकार है जिन भी वेतन को वापिस नहीं देदेंगे तब तक भारती जंता पाल्टी पुरवांचल मोर्चा यह अ जमा कर लिया रख लिया अब तो इन से दिल्वाना है तो दिल्वाने के लिए हमारे मेर भी बैठें सारी भारती जंता पाल्टी के सभी मोर्चों ने चारोत रख से इनके मंत्रियों को घेर लिया है अब सिरफ इन लोगों से हमें एक ही हो है कि जो पैसा दबा के रखा है उ उनको वो दे दे नहीं तो यह अंदोलन इसी प्रकार से जारी रहेगा और अंदोलन अभी कुछ भी नहीं है अभी तो यह अंगड़ाई है और लागे और लाई है इन से इन बचा देंगे अभी जिसके इनोंने कल्पना भी नहीं की है जब तक 13,000 क्रोन वापिस नहीं